सिर्फ DD National पर इंडिया का अपना चैनल से भी में बहुत बहुत शुपकामना है लगे फिर्फ जैनिक आइ इनका यह गेम यह का उशर दिखाना बडा महत अपन होता है है वर्ल्ड स्किल्स के मुकाबले से हमें एक बहुत बड़ी देन बिली है हमें यकीन होता है कि हम कुछ करने की ठान ले तो क्या नहीं हासिद कर सकते कड़ी मेहनत और हुनर से हमारे देश के ग्यारा हुनरबाजों ने पूरे विश्व के सामने एक बेहतरीन प्रदेशन कर हमारा सर गर्व से उंचा कर दिया है वाँ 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 आवुदाभी में आयोजित वर्ल्ड स्किल्स 2017 के सितारे रहे डिली के मोहित दोडेजा सिल्वर मेडल और करनाठका के किरन प्रॉंज मेडल और फिर केरिला के शाहत महराष्ट की करिश्मा इनके साथ साथ सिमोल अलवा, अधित्य पताफ, रोहिम मौमिन, वरुन गावडा, करन धालिवाल, अश्रफ जमाल, समर्थ महेश जिन्होंने अपने अपने क्षेत्र में मेडल ओव एक्सिलन्स हासिल कर देश का नाम पूंचा किया है पहम्यावी का ये नया कीरतिमान रचा गया आबुधाभी वर्ल्ड स्किल्स 2017 में इस हुनर के महाकुम में 58 देश के करीब 1300 युवाउं ने 10,000 से भी ज्यादा दर्शकों के सामने अपनी कला का कमाल दिखाया इन प्रते भवानों में शामिल हुए हमारे देश के 28 हुनरबाज जो अलग अलग शेत्र में भारत का प्रतिने धित्व कर रहे थे इन 28 हुनरबाजों के लिए शुरू होने वाला था जीवन भर संजोए रखने वालाए की आदकार सफर पूरे देश की शुक कामनाओं के साथ इने मिली माननी कौशल मंतरी धरमेंदर प्रधान जी की हौसला अवजाई भारत निश्चीत रूप में इसमार हमारे पूरा विश्वा से 28 बड़ा लग को मिलेगा आँखों में सपने और दिल में जीत हासल करने की उमीद लेकर उलान भर रहे थे ये हुआ आगे थे वो चार रोचक दिन जहां उन्हें दिखानी थी अपनी करामाद रशनाई और आटिश बाजी की चकाचौन से स्वागत किया गया प्रतियोगियों का केरे अटगी दिल में जए है हारा लाव अटगी जए है वह आपे ओपनिंग सेर्मनियार में हमारा परेड होता है हम अपने देश का जंटा लेकर गुजर्द है टीम इंडिया वाले अपने हुनर का जल्वा दिखाने को तैयार थे सन 2007 से हमारे देश को युवा इस प्रतियोगिता में बढ़ चल कर हिस्सा दे रहे हैं और फल सो रूप हर बार हम अपना प्रदर्शन बेहतर करते आ रहे हैं अब मनेगे उनलेगा हैं ऑफ युवा खिरног को विस रहे इजिव इंड कर दाझा सिंस ऑफ भारत के ये युवा विश्वभर के बेहतरीन कौशनियों को दे रहे थे काटे की ठककर, परसों की महलत का फल बस चार दिन में दिखाना था, इतने हाई प्रेशर सिचुवेशन में अपना बेस्ट दे पाना भी एक कला है, वर्ल्ड स्किल्स में इंडिया के जो नतीजे आए हैं वो बहुत ही उच्साह वर्धक हैं, अभी तक भारत ने जब भी वर्ल्ड स्किल्स में पाडिसिपेट किया है, उसके सबसे अच्छे नतीजे हैं जो आबुधाबी में 2017 वर्ल्ड स्किल्स में इंडिया को देखने के मिले हमें इसमें एक सिल्वर मेडल, एक ब्राउंस मेडल और नाइन मेडलियन्स ओफ एक्सिलेंस मिले हैं जो अब तक की सबसे अच्छी परफॉर्मिंस थी वहज दस सालों में इतनी तरक्य वाके खाबल तारीफ है इस साल का हमारा प्रदर्शन इस कदर बेहतर हुआ है कि हमने युनाइटट स्टेट्स, न्यूजिलंड, जैन्मार्क जैसे देशों को भी पीछे छोड़ दिया है भारत के कोने कोने से आए हुए इन युवा कलाकारों की भार्शा, फैमिली बैक्ग्राउंड और जॉब रोल्स बले ही अलग-अलग रहे हो और एक चीज सब में समान है और वो है अवल दर्जे का हुनर और ऐसे अवल दर्जे के हुनर के उधारन बने मोहित दुदेजा प्रतियोगियों को मिस्फ्री चैलेंज दिया गया इस टास्ट में मोहित को बनाना था सेवरें जो की फ्रांस की एक स्वीट दिश है सुचिए दिल्ली का लड़का और फ्रांस की स्वीट दिश मोहित की तैयारी यहां काम आई और उसने अपने उनर का जादू दिखाया और हासिल किया इस खेत्र में भारत का पहला रज़त पदख जब करियर के शुरवात ही इतनी धमाकेदार है तो आग एक सफर कितना हसीन होगा अगर आप देखें जन जन शचात्रो के हमने मेडल पाई हैं वह ऐसे छेत्र जाहतर नहीं हैं जिसमें इंडिया को कोई ट्रिशनल एड्वानटेज मिली हूँ जाहतर उसे हैं कि जो बड़े new-generation ट्रेड्स हैं जॉब रोल्स हैं उसमें इंडिया ने इतना अच्छा किया है मैं आपको अगर एक्जाम्पल देना चाहूं तो पैटिसरी और इंडिया में कोई बहुत इवाल नहीं है एव कंपेर टू जो यूरोप में या नॉर्थ अमेरिका में या वाकी कंट्रीज में होता है इसमें हमें इसके साथ हमें प्रोटोटाइप डिजाइन में ब्रॉंज मेडल मिला है यह भी एक बहुत ही नया चेत्र है और एक बहुत ही इवाल चेत्र है तो मुझे लगता है किसे ना किसी तरह यह दिखाता है कि इंडिया के जो स्किल्स हैं वो हाव देयर कमिंग ओफ एज और यह अ प्रोटोटाइप मॉडलिंग मैनिफाक्चरिंग और एंजिनिरिंग शेत्र का एक एहम हैसा है किसी भी प्रोड़क्ट को बनाने से पहले उसका एक मॉडल बनाया जाता है इस मॉडल को पूरी तरह से टेस्ट करने के बाद ही फाइनल प्रोड़क्ट के लिए तैयारी की ज तोयोटा जेसी कंपनी ने सवारा और उसी हुनर को आबुधाबी के वर्ल्ड स्टेज तक Skill India मिशन में पहुचाया सिल्वर और ब्रॉंज के साथ साथ भारत ने मेडल ओफ एक्षिलेंस भी जीते ये मेडल ओफ एक्षिलेंस उन किंटेस्टेंस को दिया जाता है जिनका प्रदर्शन सराहानिय रहा लेकिन चंद अंकों की वज़ह से पदक तालिका में शामिल होने से चूप गए पर मेडल ओफ एक्षिलेंस जीतना भी कम गौरव की बात नहीं है अगर करन को इस प्रतियोगिता से जीवन का एक नया फलसफा मिला है तो ग्राफिक डिजाइनिंग में मेडलियन ओफ एक्षिलेंस की विजेता सिमोल अलवा को मिले हैं सफलता के कई सारे नुस्खे अब उधाभी वर्ड स्किल्स में हमें भविष्य की जलग भी दिखाए दी जहां मुबाइल रोबोट्स की कारिक शमता को देखकर दर्शक आश्चेर चकित हो गए मुबाइल रोबोटिक्स बहुती अडवांस टेकनोलोजी है जिसमें रोबोटिक्स इंजिनियर की जरुरत पड़ती है और इस सेक्टर में भी भारत के समर्थ गौदर ने मिटल ओफ एक्सिलेंस जीता समर्थ की दैयारी 2014 से ही शुरू हो गई थी 2015 में सफल ना हो पाने की निराशा को शक्ती बना कर समर्थ ने दुगनी मेहनत की और उसी का नतीज़ा है 2017 का ये मेडल ओफ एक्सिलेंस अपने बच्चों को स्किल ट्रेनिंग देने का जब इतना असरदार परिणाम मिला तभी तो दिल से निकलता है कहते हैं ना की हीरे की असली परक एक जोहरी को ही होती है पस्चिम मंगाल के एक छोटे से गाउं का जूली डिजाइनर अश्रफ स्किल इंडिया की बज़र से आबुधाबी में अपनी कला का ऐसा हूँ प्रदर्शन करता है कि उसे मेडल ओफ एक्सिलेंस से समानित किया जाता है देखा एक मेडल ने पूरे गाउं को दिया है खुश होने का मौका और इस मेडल में है हुनर की वो चमक जो समाज को एक नई राह दिखा सकता है अश्रफ का भी कुछ ऐसा ही इरादा है बुझे आगे करना है बुझे बहुत कुछ सेखना है और दूसरों को भी सिखाना है ब्यूटी थरेपी में मेडल ओफ एक्सिलेंस जीतने वाली करिश्मा गुपता की योग लब्धी आज उनके पिता के लिए बहुत ही गर्ब की बात है जो कभी करिश्मा के इस प्रोफेशन के खिलाफ थे अश्रफ की तरह करिश्मा भी ये सुनिश्चित करेंगे कि आगे की पीड़ी भी उनके कोशल की रोशनी से रोशन हो और आने वाले वोल्ड स्किल्ज में हम और बहतर प्रदर्शन करें विजट शेत्रों में मिले ये मेडिल्स दर्शाते हैं कि चाहे स्वादिष्ट खाना बनाने का क्राफ्ट हो या हो महमान नवाजी का आर्ट अत्याधुनिक तकनीक, रोबोटिक्स हो या सजाने सवारने की कलाब हर तरीके की कला में हम बन रहे हैं बेहतर और एक उजवल भविश बनाने में भागी दार वाव भाई वाव मोहित किरन और सारे तमाम मेडल विनर्स आज पूरे भारत के युवाओं के लिए एक प्रेरणा बन चुके हैं इनकी कड़ी बेहनेत को जब स्किल इंडिया मिशन का साथ और अनुभव मिलता है तभी तो इनके हुनर को लगते हैं चार चांद और इन कौशनों को समाज में मिलता है मान समाद यह तो बश शुरुवात है मुझे यकीन है कि आने वाले 2019 के वर्ल स्किल्स में हम काम्याबी का एक नया और सुनहरा शिकर मेरी तरफ से टीम इंडिया को बहुत बहुत बढ़ाएं पूरा देश इन स्किल्स के सूपर स्टार्स की सफलता का जश्न मना रहा है देश के कोने कोने से आ रही है बढ़ाएं अगर आप भी ढून रहे हैं रोजगार और जानना चाहते हैं किसी भी कोर्स या वोकेशनल ट्रेनिंग के बारे में तो NSDC को मिस्कॉल दीजे 088-000-55555 पर या विजिट कीजे NSDC की वेबसाइट www.nsdcindia.org इसके बाद NSDC कॉल सेंटर से आपको कॉल किया जाएगा कॉशल भारत, कुशल भारत, BIRAC, खोज नहीं, उम्मीद नहीं BIRAC का मेन मैंडेट है कि हम स्टार्ट अप्स को और इनोवेटर्स को सपोर्ट करें ताके वो अपने आइडिया को एक प्रॉड़क्ट की तरफ लेके आएं और वो प्रॉड़क्ट ऐसा हो जो हमारी सुसाइटी के लिए बहुत रिलिवन्ट हो एक हमारा इनोवेटर है जो हमारे प्रॉस्थेसिस के तरू बेसिकली जैसे आपका जैप और फुट है उसी तरीके का एक हमारा आर्टिफिशन लिम्ब 3D प्रिंटिंग से बनाया इस इनोवेटर ने किसी भी इनोवेशन की सही परख तभी होती है जब वो आम आदमी रख पहुँचे और उसके जीवन को आसान बनाए हैदरबाज शहेस से कुछ दूरी पर रहने वाले माधव रेड़ी अपने छोटे से खेट में काम करते हुए आज ऐसे ही एक इनोवेशन का लाब उठा रहे है माधव पेशे से एक किसान है और अपने परिवार का खर्चा उठाने वाले एक लौते सदस्ये दो साल पहले माधव जी एक साड़क दुरगटना में अपने बाहे पैर के साथ-साथ अपनी रोजी रोटी का आस्रा भी गमा बैठे थे मैं एक दिन मोटर साइकल पर जा रहा था एक ट्रक से मेरे एकसिडेंट हो गया हस्पताल जाने पर पता चला कि सरजरी के बाद एक पाउं निकालना पड़ेगा हस्पताल में मुझे एक आर्टिफिशल पाउं लगाया गया उससे मैं रोज का कामकास असानी से नहीं कर पात पाई बिच्पिलानी हैदरबाद के एंपस के प्रोफेसर श्रीनिवास प्रकाश रेगालाजी जिनकी कंपनी PSPR Technologies यानी Prosthetic Solutions for Productive Rehabilitation का इनोवेशन है एक लो कोस्ट लाइट वेट प्रोस्थेटिक लिम्ब जो की बनता है अत्याधुनिक 3D प्रिंटिंग टेक्नोलोजी से जहां कई अन्य आर्टिफिशल लिम्ज में प्लास्टर ऑफ पैरिस का इस्तेमाल होता है वहीं इस प्रोस्थेटिक को बनाने की टेक्नोलोजी बिलको दानोगी है और अए पैरिस्टिक टेक्न जानोगीक टूटिक टानोगी बिलको बि pencils wali a seat आप पेरिंग देटीके समे एख जो अएिट वाइए बाहनhã आर्टिक week- consumers बिलको Biraq supported ये patent technology ही है जो इस innovation को भारत के सबसे काम्या प्रस्थेटिक लिम जैपूर फुट से एकदम अलग बनाती है पिलहाली technology बिलकुल निश्वलक टेस्ट की जा रही है और इस बात में कोई दोर आये नहीं कि अगर ये product किफायती दाम पर उपलब्ध हो तो माधवरेड़ी जैसे दूसरे लोगों के लिए भी वर्दान साबित होगी अब मैं रोज मर्रा की सारे काम बिना किसी समस्या के कर सकता हूँ केट में काम करना यहां तक कि बाइक भी चला लेता हूँ मेरी तकलिफ काफी कम हो गई है इसको गलगतुनाने के लिए या उनके बारे में अधिक जानकारी के लिए डॉक्टर श्रीनवास प्रकाश रिगाला से 9010202879 पर संपर्ख करे हुनर की राह हेलो सर मेरा नाम गौरव पटेल है मैं बनारस में रहता हूँ मैं मोबाइल रपेरिंग का काम सीखना चाहता हूँ लेकिन मेरी आर्थे किस्तिती कुछ अच्छी नहीं है और जो भी इंस्टिट बनारस में है उनकी फीस काफी ज्यादा है तो क्रपया मेरा मार्ग दर्शन क करें कि मैं यह कोर्स कहां से कर सकता हूँ और जहां फीस भी बहुत ज्यादा ना हो धन्यवाद गौरव यह आपका अच्छा इरादा है लेकिए मोबाइल रपेर के जो हार्डवेर कोर्स है हमारे हां वो करीब 400 गंटे की डिवरेशन के होते हैं जिसमें 60 गंटे शामिल हैं और डिजिटल लिट्रसी भी दिखाई जाती है इस सवे क्योंकि आप वारनसी में हैं तो दो ट्रेनिंग सेंटर कम से कम हैं जहां पर यह प्रोग्राम आप सीख सकते हैं एक तो आरेस कंप्यूटर सेंटर है जो चौमुहानी में है वारनसी में और दूसरा ग्रास अकाड़ से 90 करोड मुबाइल कनेक्शन्स हैं तो जाहिर है उसकी रिपेर की भी उतनी जरुवत होगी तो आप ये कारिकरम करके जाहिर है आप अपनी आजी विका के लिए अच्छे साधन खोच सकते हैं आज के हमारे विजेता को मिलता है JCKRC Spa Destination Private Limited की ओर से International Duty and Wellness Products का एक खास गिफ्ट हैंपर मुबारक हो अपने सुझाब देने के लिए हमें मेसेज करें 975-730-3030 पर आप अपनी राए हमें फोन में रेकॉर्ड करके भी WhatsApp करें या YouTube पर विडियो अप्लोड करके लिंक भी बेज सकते हैं या आप हुनरबाज at gmail.com पर भी हमें email बेज सकते हैं हुनरबाज से जुड़ने के लिए हमारे Facebook अकाउंट या Twitter हैंडल पर भी आप जा सकते हैं या लॉग आउन करें www.hunnerbaz.com या www.hunnerbaz.in पर स्मार्ट टीवी, स्मार्ट फोन, स्मार्ट सिटी के बारे में तो आपने जरूर सुना होगा पर क्या आपको स्मार्ट गाउं के बारे में पता है? जी हाँ, Skill India Mission के रूरल फोकस की बड़ालत बन रहे हैं देश के गाउं प्रगतिशी कैसे? जानने के लिए अगले हपते देखिए हुनरbaz चलो काम करे, चलो काम करे नए यूग को नया प्रणाम करे, चलो काम करे हुनरbaz सीजन त्री, पावर्ट बाइ Skill India Mission तूम तूम तानानाना तरेना